C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तुत है कक्षा चार की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पाठ सत्रह नंदिता मुंबई में प्रिष्ट 137 आज मुझे मुंबई आए एक महीना हो गया है मा तभी से अस्पताल में भरती है उनके इलाज के लिए ही तो हम गाउं से मुंबई आए हैं मुंबई एक बड़ा शहर मुझे धीरे धीरे शहर की आदत पड़ गई पर आज भी वह दिन याद है जब मा और मैं मुंबई स्टेशन पर ट्रेन से उतरे थे कितनी भीड थी मैंने फटाफट मा का हाथ पकड लिया था मैं सोच रही थी इतनी भीड में मामा कैसे दिखाई देंगे तभी पीछे से जोड से आवाज आई नंदिता नंदिता मुड कर देखा वो मामा ही थे प्रेश्ट 138 स्टेशन से मामा के घर की ओर चले पर यह क्या फिर से इतनी भीड वाला इलाका संक्री गली के दोनों तरफ साथ साथ सटी हुई जुग्यां उसी गली से होते हुए हम मामा के घर पहुँचे यहाँ एक कमरे में मामा, मामी उनकी दो बेटियां और बेटा रहते हैं और अब मैं भी था वहीं बेटना, वहीं सोना, वहीं पकाना और वहीं नहाना हमारे गाओं के घर में भी एक ही कमरा है पर रसोई घर और नहाने की जगह अलग-अलग है बाहर आंगन भी है पानी की किल्लत मैं मामी और सीमा के साथ सुबह चार बजे उठकर नल पर पानी भरने जाती हूँ बापरे वहाँ पानी के लिए कितने जगड़े होते हैं? अगर पहुँचने में देर हो गई तो समझो दिन भर का पानी भरा नहीं जाएगा हमारे गाओं की घर में भी नल नहीं है गाओं में तालाब बीस मिनट की दूरी पर है गर्मियों में कभी-कभी तालाब का पानी सूख जाता है प्रेश्ट 149 तब घंटा भर चल कर नदी से पानी लाना पड़ता है पर पानी के लिए इतने जगड़े तो नहीं होते मामा की गली के एक कोने पर टॉयलेट बना है गली के सभी लोग वहीं जाते हैं इतनी गद्दगी और बदभू वहाँ जाने पर मुझे तो मितली आती है अक्सर वहाँ पानी भी नहीं होता पानी साथ ही ले जाना पड़ता है अब तो इसकी आदत पड़ गई है गाउं में तो सब खुली जगह पर जाते हैं लेकिन उसके लिए आदमी और औरतों की जगह अलग अलग है लिखो नंदिता को गाउं से मा को मुंबई क्यों लाना पड़ा मामा की बस्ती के टोईलेट में जाने पर नंदिता को पहले मितली आती थी क्यों? प्रिष्ठ 140 नंदिता को अपने और मामा की घर में क्या अंतर लगा? बस्ती के नल से पाने भरने और गाउं में पाने भरने में नंदिता को क्या अंतर लगा? तुम्हारे अनुसार क्या नंदिता के मामा की बस्ती में बिजली होगी? सीख ही लिया मैं रोज मा से मिलने बस से अस्पताल जाती हूँ शुरू में तो बसों में भीड देख कर हिम्मत ही नहीं पड़ती थी उनमें चड़ने की आदत जो नहीं थी डर भी लगता था पर अब ठीक है मुझे समझ आ गया है कि कैसे लाइन में लगना है कितने का टिकेट लेना है कहां उतरना है बस्ती से कुछ दूर एक मुची बिल्डिंग है वही साथ घरों में मामी, सफाई और बरतंद होने का काम करती है एक दिन मैं भी मामी के साथ वहां गई देखने पर पहले मुझे लगा कि एक ही बड़ा घर है पर नहीं, वे तो एक के उपर एक बने बहुत सारे घर थे प्रिष्ट 141 मैं सूच रही थी कि इतनी सारी स्लिडियां कैसे चड़ूंगी पर वहां लिफ्ट भी लगी थी, एक बड़े से लोहे के पिंजर जैसी पंखा, घंटी और बल्ब सभी लगे थे उसमें हम कितने सारे लोग उसमें घुज गए, बटन दबाया और जट पहुँच गए उपर सच बताओ, मुझे पहले बहुत दर लगा था बताओ, क्या कभी कोई तुम्हारा अपना अस्पताल में भरती हुआ है? कितने दिन के लिए? क्या तुम उनसे मिलने जाते थे? वहां उनकी देख भाल कौन-कौन कर रहे थे? क्या तुमने कभी उची बिल्डिंग देखी है? कहां? उस बिल्डिंग में कितनी मंजिले थी? तुम कितनी मंजिल तक किसी बिल्डिंग में चड़े हो? दूसरे घर में मामी सबसे पहले मुझे बबलू के घर ले गई उसका घर बारवी मंजिल पर था कितना बड़ा घर था? बैठक, खाने का कमरा, सोने का कमरा सब अलग और रसोई भी अलग वहां टॉयलेट भी घर के अंदर ही था मामी को बबलू के घर काम करने में टाइम तो बहुत लगा पर खास परिशाने नहीं हुई रसोई घर में ही नल लगा था और ज़र ज़र पानी बह रहा था परिश्ट 142 बबलू ने नहाने के लिए पानी की बाल्टी लगाई और टीवी देखने बैठ गया कितना पानी बेकार बह गया यह मुझे अच्छा नहीं लगा मैंने जाकर नल बंद कर दिया बबलू के घर में बड़ी बड़ी काच की खिड़कियां थी मामी ने मुझे खिड़की से नीचे देखने को कहा बबलू के घर की खिड़कियों से मामा की बस्ती दिखाई दे रही थी बस्ती तो दिखाई थी पर पता नहीं चल रहा था कि मामा का घर कौन सा है उपर से नीचे सब कुछ खिलोने की तरह छोटा-छोटा लग रहा था मुझे डर भी कितना लगा था उपर से बहुत नीचे जहाकने में शुरू में नंदिता को मुंबई में क्या-क्या करने में डर लगता था प्रिष्ट 143 मामा के घर और बिल्डिंग के मकानों में क्या-क्या अंतर है एक तालिका बना कर बताओ इसमें दो कॉलम हो एक, मामा की बस्ती के घर कॉलम दो, उची बिल्डिंग में बने घर यह अंतर क्यों है? चर्चा करो अपने बारे में बताओ इन में से तुम्हारे घर किसके जैसा है? उस पर गोला लगाओ नंदिता के घर जैसा? मामा के घर जैसा? बबलू के घर जैसा? या किसी और तरह का? तुम्हारे घर में पानी कहां से आता है? क्या तुम्हारे घर में बिजली का कनेक्शन है? यदि हाँ, तो एक दिन में बिजली कितने घंटे आती है तुम्हारे घर के पास कौन सा अस्पताल है हम तुम्हें कुछ जगहों के नाम बता रहे हैं तुम्हें बताना है कि ये जगह तुम्हारे घर से लगभग कितनी दूर है बस स्टॉप कितने मिनट दूर है और कितने किलो मीटर दूर है स्कूल कितने मिनट दूर है और कितने किलो मीटर दूर है बाजार कितने मिनट दूर है और कितने किलो मीटर दूर है पोस्ट आफिस कितने मिनट दूर है और कितने किलो मीटर दूर है अस्पताल कितने मिनट दूर है और कितने किलो मीटर दूर है तुम्हारे इलाके में बने अलग-अलग तरह के घरों का चित्र कौपी में बनाओ प्रिष्ठ 144 एक नई चिन्ता मामा ने कहा था कि वे मुझे मुंबई गुमाने ले जाएंगे बस्ती के बच्चे चौपाटी की बहुत बाते करते हैं सुना है वहाँ बड़े-बड़े फिल्म स्टार भी आते हैं काश जब हम वहाँ जाएं तो मुझे भी कोई फिल्म स्टार दिख जाए आज कल मामा बहुत परिशान है मैं उनसे मुझे मुंबई गुमाने को भी नहीं कह सकती पिछले हफ्ते कुछ लोग बस्ती खाली करने का नोटिस दे गए थे अब वहाँ बड़ा होटल बनेगा मामा ने बताया था कि पिछले दस सालों में उन्हें तीसरी बार नोटिस मिला है जो लोग यहां रह रहे हैं उन्हें अपना घर बनाने के लिए कोई दूसरी जगा दी जा रही है इस जुगी के बदले जो जगा मिली है वह शेहर से बहुत दूर है समझो शेहर का दूसरा को ना वहां ना पीने का पानी है ना बिजली पता नहीं महां कोई बस भी जाती है या नहीं मामा इतनी दूर से काम पर कैसे आएंगे कितना ज्यादा पैसा लगेगा और कितना ज्यादा टाइम भी और मामी उनको वहां काम मिलेगा भी या नहीं अगर मामा नई जगह चले गए तो मैं मा से मिलने कैसे आऊंगी मा तो अभी पूरी तरह से ठीक भी नहीं हुई प्रिष्ट 145 कौपी में लिखो मामा को अपना घर क्यों बदलना पड़ रहा है क्या तुमने कभी अपना घर बदला है यदि हाँ तो किन कारणों से क्या तुम्हारे परिवार के लोगों को काम के लिए दूर जाना पड़ता है वे कहां जाते हैं वे कितनी दूर जाते हैं चर्चा करो क्या मामा की बस्ती को हटा कर वहाँ पर होटल बनाना ठीक है इससे किसको फाइदा होगा इससे किसको परिशानी होगी क्या तुम किसी ऐसे परिवार को जानते हो जिन्हे नंदिता के मामा के परिवार की तरह ही परिशानियों का सामना करना पड़ा हो इसके बारे में कक्षा में बताओ अपनी पसंद के घर का चितर बनाओ और उसमें रंग भरो नंदिता मुंबई में अभी आप सुन रहे थे कक्षा 4 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का सत्रवा पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत